नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल K Singh Education में। दोस्तों, UPSC की मेंस की परीक्षा चल रही है, जिसमें जो एसे का एग्ज़ाम है वो हो चुका है। तो आज हम एसे के एग्ज़ाम को एनालाइज करने वाले हैं दोस्तों, समझने वाले हैं कि किस तरह के एसे आए हैं और इनका क्या संभावित उत्तर हो सकता था। तो दोस्तों, जैसे कि हमें पता है कि इसमें दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी। दोनों से आपको दो दो निबंध लिखने होते हैं दोस्तों। तो आइए देख लेते हैं किस तरह के निबंध हैं और इनमें आप क्या लिख सकते थे। तो सेक्शन ए से शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों, पहले निबंध का टॉपिक देखिए। चिंतन एक तरह का खेल है, यह तब तक प्रारंभ नहीं होता जब तक एक विरोधी पक्ष ना हो। तो चिंतन का मतलब क्या है? थिंकिंग। देखिए, थिंकिंग क्या है, एक तरह का इन्होंने बताया कि गेम है और ये तब तक शुरू नहीं हो सकता जब तक इसमें दूसरी पार्टी ना हो, सामने वाली पार्टी ना हो। देखिए, थिंकिंग करना इंसान कब शुरू करता है, सोचना कब शुरू करता है। अब ऐसा तो है नहीं कि खाली खाली चीज़ें सोचेगा, कुछ ना किसी ना किसी टॉपिक पे तो सोचेगा। उस टॉपिक में उसके अलावा कोई और एक अहम किरदार होगा जिसके बारे में वो सोचेगा। आपने भी फील किया होगा, जब हम किसी चीज़ के बारे में चिंतन करते हैं या किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं तो हम किसी मुद्दे को सोच रहे होते हैं। उस मुद्दे में एक पार्टी हम होते हैं, एक पार्टी होता है सामने वाला जो मुख्य किरदार में होता है, बाकी सब लोग सपोर्टिव रोल में रहते हैं, लेकिन जो मेन पार्टी होती है वो दो ही होते हैं, हम और सामने वाला। या हो ऐसा भी हो सकता है कि वो सामने वाला जो है वो हमारे परिवार का कोई हो, हमारा दोस्त हो या कोई अनजान आदमी हो। तो दोस्तों, इस पे एक जो लिखना आप चाह रहे थे या जो भी आप लिखना चाहते थे और लिख सकते थे, उस पर आप क्या है, आपको देखिए कभी भी आप ऐसे लिखते हैं तो उसमें ना मल्टीपल डायमेंशन आपको दिखाने होते हैं। तो इसमें आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते थे, जैसे कि आप लिख सकते थे किसी का भी एग्जाम्पल लिख सकते थे, कोई मूवी का इसमें एग्जाम्पल लिख सकते थे, कोई अपनी रियल लाइफ का एग्जाम्पल इसमें लिख सकते थे। तो इस चीज़ को आपको एक्सप्लेन करना था। आइए चलते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ। दूरदर्शी निर्णय तभी लिए जाते हैं जब अंतर्ज्ञान और तर्क का परस्पर मेल होता है। यानी कि जो ऐसे निर्णय लिए जाते हैं जिनकी सोच दूर की होती है, वो तभी लिए जा सकते हैं जब अंतर्ज्ञान यानी कि इन, इंसान के अंदर जो ज्ञान निहित है और तर्क यानी कि लॉजिक का परस्पर मेल होता है। अब आप सोचिए इस चीज़ को, सपोज़ करिए कि मेरे को ये समझना है कि 10 साल के बाद, सपोज़ करिए कि आप एक दिन के लिए प्राइम मिनिस्टर बन गए इंडिया के, और आपको ये डिसाइड करना है कि 10 साल बाद हमारा भारत कैसा होगा, तो आपको उसके लिए रणनीतियाँ बनानी है। तो क्या होगा, आपने जो अभी तक सीखा है, आपने जो अभी तक देखा है, अपने एक्सपीरियंस जो भी हैं आपके, वो आपके पास होगा।
और आप क्या करोगे, आप एक ऑफिसर्स की टीम बन, बनाओगे या अधिकारियों की टीम कह सकते हो या आप कह सकते हो मंत्रियों की टीम कह सकते हो, जिससे आप सलाह करेंगे। तो वो सलाहकार समिति जो होगी वो क्या करेगी, तर्क करेगी। आप ऑप्शन रखेंगे हम ये कर सकते हैं, वो उसके सपोर्ट में या विरोध में अपने पॉइंट्स रखेंगे। तो इस तरह से तर्क वितर्क होगा, फिर एक सॉल्यूशन निकलेगा कि हाँ ये ठीक रहेगा, जिस पे सब लोग एग्री हो जाएंगे, और तब जाके वो पॉलिसी इंप्लीमेंट होगी जो कि अपना रंग भी दिखाएगी दूर के परिप्रेक्ष्य में। तो दोस्तों ये उस संबंध में था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सभी भटकने वाले गुम नहीं होते। दोस्तों ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, ऐसा लग रहा है कि शायरी कह रहा है, कोई शायरी के मोड में आ गया है और कह रहा है कि सभी भटकने वाले गुम नहीं होते, लेकिन इसका मीनिंग बहुत गहरा है दोस्तों। देखिए जो भटक रहे हैं, जो राह पे चल रहे हैं, वो सभी गुम कैसे हो सकते हैं? भटकते भटकते राह भी तो मिल जाती है। वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी, वो भी तो एक तरह से अगर उसे ना मिलता तो वो भी तो एक तरह का भटकना था। लेकिन ऐसा तो नहीं कि सब भटक जाते हैं, किसी को राह नहीं मिलती, राह मिल जाती है। या ऐसा लग रहा है कि ऐसा हो सकता है कि हमें लग रहा है कि सामने वाला भटक रहा है, लेकिन वो भटक नहीं रहा है, वो अपना राह खोजने की कोशिश कर रहा है और कोशिश करते करते कभी राह मिल भी जाती है। तो ऐसा नहीं होता कि सारे भटकने वाले गुम हो जाते हों। आइए दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। रचनात्मकता की प्रेरणा लौकिकता में चमत्कार ढूंढने के प्रयास से उपजती है, यानी कि inspiration for creativity springs from the efforts to look for the magical in the mundane. रचनात्मकता की प्रेरणा यानी कि रचनात्मकता, जो भी आप क्रिएटिव सोचोगे उसकी जो प्रेरणा है, उसको मतलब उसके लिए जो आपको इंस्पिरेशन मिलेगी वो कहाँ से मिलेगी? लौकिकता में चमत्कार ढूंढने के प्रयास से उपजती है। यानी कि लौकिकता यानी कि जो भी संसार जिस रूप में भी हम इसे देखते हैं उसमें कोई चमत्कार ढूंढने के प्रयास से उपजती है। मतलब कि आपने कोई क्रिएटिविटी सोची कि यार चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं, मान लिया कोई पेंटर है, वो सोच रहा है मैं कुछ ऐसी पेंटिंग बनाऊं जिसे देखते ही लोग दंग हो जाएं, तो वो क्या करेगा, जो आ जो संसार जैसा है उसमें वो कोई चमत्कार ढूंढने की कोशिश करेगा कि मतलब एग्जाम्पल के लिए सूर्य बहुत बड़ा सा हो गया है, बहुत सुंदर सा हो गया है और उसमें से किरणें निकल रही हैं जो कि पर्वतों को छू के आ रही हैं, पर्वतों को छू के जा रही हैं, वो किरणें चमक रही हैं, है ना। तो कुछ ना कुछ उसमें इमेजिनेशन वो लगाएगा। तो इमेजिनेशन कहाँ से आ रही है? जो लौकिकता यानी कि जो इस संसार हम जिस रूप में देख रहे हैं उस रूप में, उसमें अगर हम कुछ ना कुछ उसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसमें वो कर रहे हैं, उसमें डाल रहे हैं, तभी तो दोस्तों वो रचनात्मकता कहलाएगी, तभी तो वो कुछ नई क्रिएटिविटी कहलाएगी। क्रिएटिविटी का मतलब ही नया होता है। क्रिएटिविटी का मतलब ही ये है कि जो आज है उसमें हम कुछ नया ऐड करें। तो ये उस बारे में दोस्तों। सेक्शन बी में चलते हैं।
दोस्तों सेक्शन भी और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। लड़कियाँ बंदिशों के तथा लड़के अपेक्षा के बोझ तले दबे हुए हैं, होते हैं। दोनों ही समान रूप से हानिकारक व्यवस्थाएँ हैं। दोस्तों हम सब ये जानते हैं कि आजकल क्या हालात चल रहे हैं। लड़कियों पे, चलिए ठीक है, महानगरों में तो ठीक है, अब बंदिशें कम हैं, जो पढ़े लिखे परिवार हैं, जो मॉडर्न फैमिलीज़ हैं, वो इतनी बंदिशें नहीं लगाते हैं। लेकिन ज़्यादातर हिस्सों में क्या होता है दोस्तों, हमारे गाँव के एरिया में क्या रहता है, लड़कियों को बंदिशों में जीना पड़ता है। और वहीं लड़के भी इससे फ्री नहीं है। लड़कियों अगर बंदिशों में जी रही हैं लड़कियाँ तो लड़कों से अपेक्षाएँ बहुत ज़्यादा हैं। भाई अच्छी नौकरी पढ़ लिख जा, अच्छी नौकरी कर ले, नहीं तो अच्छी लड़की नहीं मिलेगी, है ना। हमारा नाम रोशन करे, हमारा बेटा तो हमारा नाम रोशन करेगा। मतलब उस पर पहले से ही इतनी एक्सपेक्टेशन का बोझ उस पर लाद देते हैं हम लोग कि वो बेचारा, उसके पास ऑप्शन नहीं है कि वो आराम से बैठ सके, उसे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो एक लड़का है, क्योंकि वो एक मर्द है, तो आराम से बैठ नहीं सकता। अगर वो अच्छा कमाएगा नहीं तो ताने मिलेंगे, अगर वो अच्छा अपनी फैमिली के लिए कर नहीं पाएगा तो ताने मिलेंगे। तो उसके लिए भी ज़िंदगी आसान नहीं है दोस्तों, इसलिए दोनों ही व्यवस्थाएँ हानिकारक हैं। चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। गणित ज्ञान का संगीत है। देखिए ये दोस्तों तो बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आया होगा, गणित जो है वो ज्ञान का संगीत है। देखिए आप हर चीज़ में आज हमारे चारों तरफ जो भी चीज़ है उसमें कहीं ना कहीं मैथ्स होता है, कहीं ना कहीं कैलकुलेशन है। ये तो आप भी समझते हैं, चाहे हम फिजिक्स की बात करें या किसी भी चीज़ की बात करें, हर चीज़ किसी ना किसी कैलकुलेशन पे चल रही है, किसी ना किसी लॉजिक पे चल रही है, और जहाँ लॉजिक है, जहाँ कैलकुलेशन है, वहाँ गणित है। तो ज्ञान का संगीत है। तो ज्ञान जो है हमारे चारों तरफ, अगर उस ज्ञान को बांधने के लिए लॉजिक ना हो, भाई ये रेलगाड़ी अगर पटरियों पर चल रही है तो ऐसे क्यों चल रही है? क्योंकि फ्रिक्शन है, तो उसकी भी अपनी एक कैलकुलेशन है कि कितनी फ्रिक्शन होनी चाहिए, है ना, कितनी फ्रिक्शन से हम उसको रोक सकते हैं। तो अगर हमारे चारों तरफ ज्ञान बिखरा हुआ है और उस ज्ञान को बांधने का कोई काम करता है तो क्या वो मैथ्स नहीं है? क्या वो मैथमेटिक्स नहीं है? बिल्कुल है दोस्तों। तो क्या गणित को हम ज्ञान का संगीत नहीं कह सकते? तो ये उस बारे में था। जिस समाज में अधिक न्याय होता है उस समाज को दान की कम आवश्यकता पड़ती है। दोस्तों जिस समाज में अधिक न्याय होता है का मतलब ये है कि आप सोचिए कि अगर हर किसी को न्याय मिलने लग जाए तो क्या होगा? सारी समस्याएँ ख़त्म हो जाएंगी, सारे करप्शन ख़त्म हो जाएंगे, सारे क्राइम ख़त्म हो जाएंगे। क्राइम ख़त्म हो जाएंगे तो हर कोई अपनी ज़िंदगी खुशहाली से जिएगा, हर किसी के पास अपने जीवन यापन के साधन होंगे, जिसको कोई चुरा नहीं सकेगा, जिसको कोई लूटेगा नहीं, जिसको कोई परेशान नहीं करेगा। तो उसमें क्या होगा, दान की आवश्यकता कम पड़ेगी, फिर लोगों को मांगने की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? अगर सब लोग सम्मान से जी सकेंगे सब। अब होता क्या है देखो दोस्तों, जो गरीब आदमी है वो पिसता है, उसकी पहले ही उसकी रोज़गार के साधन नहीं होते, फिर उसको चार जगह से परेशानियाँ भी आती हैं, उसको करप्शन का सामना करना पड़ता है, उसको पुलिस वाले भी परेशान करते हैं, उसको गुंडे बदमाश भी परेशान करते हैं, चैन से जीने नहीं देते। तो होता क्या है, उसको फिर क्या होगा, वो किसी ना किसी तरह से क्या होगा, उसको चीज़ें मांगनी पड़ जाएंगी। कभी-कभी हालात इतने ख़राब हो जाते हैं कि लोग सड़क पे आ जाते हैं दोस्तों। और हमें तो दान कर, अगर हमें दान करने से बचना है, अगर हमें लोगों को समर्थ बनाना है तो क्या करना होगा, उसको न्याय दिलाना होगा। तो अगर न्याय मिल जाएगा, सभी लोग समर्थ हो जाएंगे, तो किसी को मांगने की आवश्यकता पड़ेगी क्यों? तो उस समाज में दान की आवश्यकता कम पड़ेगी दोस्तों। ये उस बारे में था। शिक्षा वह है जो विद्यालय में सीखी बातों को भूल जाने के बाद भी शेष रह जाती है। देखिए दोस्तों, हम सभी स्कूल जाते हैं, हम सभी पढ़ते हैं, है ना, लेकिन एक पढ़े लिखे में और एक शिक्षित होने में अंतर होता है दोस्तों। अगर आपके अंदर मूल्य नहीं आए हैं, अगर आपके पास अंदर पढ़ाई के बावजूद वैल्यूज़ नहीं आए हैं, तो क्या होगा, आपको लोग पढ़ा लिखा अनपढ़ कहेंगे। अगर आपको समझ नहीं है किससे कैसे बात करनी चाहिए, समाज में कैसे रहना चाहिए, तो क्या कहेंगे, अरे ये तो पढ़ा लिखा अनपढ़ है, इसको तमीज़ नहीं है बात करने की। तो आपने शिक्षा ली, लेकिन वो शिक्षा अगर आपके अंदर मूल्य नहीं पैदा कर पाई, आपके अंदर वैल्यूज़ नहीं डाल पाई, तो वो किसी काम की नहीं है। तो विद्यालय सब जानते हैं, वो शिक्षा हम भूल भी जाते हैं, लेकिन जो चीज़ें हम सीखते हैं, जो चीज़ें हमारे अंदर आ जाती हैं, वही तो असली शिक्षा है दोस्तों। तो ये उस बारे में था। तो वीडियो अच्छी लगी लोग लाइक और शेयर करिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.